तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम Prashant Sharma है और मैं एक इन्वेस्टमेंट ट्रेनर हूं। और आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि how to increase return on our existing mutual fund. कि हमने पहले से mutual fund में इन्वेस्ट किया हुआ है और वो हमें कम रिटर्न दे रहे हैं, तो हम ऐसा क्या करें कि हमारे mutual fund की रिटर्न इंक्रीज हो जाए। तो दोस्तों, पहले तो वही सवाल आता है कि जब भी हमने किसी भी mutual fund में इन्वेस्ट करना है तो उस, उस स्कीम को हमने अच्छे से स्टडी करना है, क्योंकि ये हमारे फ्यूचर का सवाल है। जो भी पैसा आज हम अपनी मेहनत से इकट्ठा करके फंड में डाल रहे हैं वो सही से इन्वेस्ट होना चाहिए, सही कंपनीज में इन्वेस्ट होना चाहिए। तो उसके लिए पहले तो वही ज़रूरी है कि जिस भी एसेट मैनेजमेंट कंपनी के साथ जा रहे हैं हम उसका प्रोफाइल देखें कि वो कंपनी कैसी है, फिर जिस mutual fund की स्कीम है वो किस कंपनीज के अंदर इन्वेस्ट करते हैं, पुराना रिटर्न कैसा है, बाकी कंपनी की सारी चीज़ें कैसी हैं। अगर हमने ये सब चीज़ें देख के ही इन्वेस्ट किया है तो वैसे ही हमारे रिटर्न जो है इंक्रीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। मगर फिर भी अगर हमें हमारे रिटर्न्स कम मिल रहे हैं तो उसका एक मेन रीज़न हो सकता है और वो है expense ratio, expense ratio, expense ratio. तो मैं आपको डिटेल बताता हूं कि Expense Ratio होता क्या है। Expense Ratio के अंदर वो सारे खर्चे आते हैं जो एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी हमसे चार्ज करती है अपनी कंपनी को चलाने के लिए, यानी कि उस कंपनी के सारे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, उसके जो फंड मैनेजर हैं उनकी सैलरीज, जो एजेंट्स वो रखते हैं उनका खर्चा, मार्केटिंग, सारा ही। तो इसके ऊपर क्या आता है, वो ओवरऑल फंड के ऊपर एक परसेंटेज फिक्स कर देते हैं कि इतना परसेंट इसमें Expense Ratio लगेगा। और बहुत सारे हमारे इन्वेस्टर ऐसे हैं जो इसको कंसीडर नहीं करते हैं कि Expense Ratio कितना लग रहा है, क्या लग रहा है, और फिर बाद में उनको उसमें लॉस आता है। इसके लिए सबसे हमें पहले जानना जरूरी है कि जितने भी mutual fund की स्कीम होती हैं ये दो तरह की होती हैं, एक होती है Regular और दूसरी होती है Direct। Regular के अंदर मतलब होता है कि आप किसी एजेंट के थ्रू इन्वेस्ट कर रहे हैं, मतलब इसके अंदर कोई एजेंट इन्वॉल्व है। और Direct में जैसा नाम है कि इसके अंदर आप डायरेक्टली इन्वेस्ट कर रहे हैं, आपके और कंपनी के बीच में कोई एजेंट, कोई और बंदा इन्वॉल्व नहीं है। अब होता क्या है कि अगर आपने Regular स्कीम में इन्वेस्ट किया है तो कंपनी को एजेंट को कमीशन देनी पड़ती है, जिसकी वजह से Expense Ratio इंक्रीज हो जाते हैं। और वहीं क्योंकि Direct है, किसी को कमीशन देनी, तो वहां पे Expense Ratio लोअर साइड पे होते हैं। अब मेन बात आती है कि Expense Ratio लगता कितना है। जो नॉर्मल Regular स्कीम है उसके अंदर 2 से 2.5% का Expense Ratio जाता है, और वहीं अगर इसको कंपेयर करें हम Direct स्कीम के साथ में तो वहां पे 0.1% से 0.7% का Expense Ratio लगता है। ये हम एक एवरेज की बात कर रहे हैं, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है हर एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी के हिसाब से। तो आप देखिए कहाँ दो सवा दो परसेंट का Expense Ratio Regular स्कीम में और कहाँ 0.1% या 0.7% का Direct स्कीम के अंदर कितना ज़्यादा डिफरेंस आता है, डेढ़ से दो परसेंट का डिफरेंस आ सकता है। अब कुछ लोगों को लगता है कि यार डेढ़ दो परसेंट में क्या प्रॉब्लम आ रही है, इतना कौन सा चार्जेस है, कौन से खर्चे ज़्यादा हो जाएंगे। लेकिन आप इस बात को समझिए कि Expense Ratio हमारे mutual fund की रिटर्न को डायरेक्टली हिट करते हैं। मैं आपको बताता हूं कैसे। कि मान लीजिए आपने सोच समझ के अच्छे से स्कीम में लगाया पैसा और वो आपको 15% की रिटर्न दे रही है साल की।
लेकिन वहीं अगर इसके अंदर दो परसेंट का Expense Ratio कंपनी काट रही है तो उसमें क्या होगा, आपको जो एक्चुअल रिटर्न मिलेगी वो मिलेगी थर्टीन परसेंट की, दो परसेंट कट जाएगा। और ये दो परसेंट ऐसा नहीं होता कि छह महीने बाद, क्वार्टरली या साल बाद कटेगा, नहीं, ये दो परसेंट हमारी एनएवी में से पर डे कंपनी काटती है, यानी कि two percent divided by three sixty five, जो भी अमाउंट आता है वो पर डे कटता है। तो जो कट गया वो कट गया। इस video के बाद में आप इसको रोक सकते हैं, आप इसको मैनेज कर सकते हैं। अब ये तो हो गया एक जनरल एग्जांपल। मैं अब आपको फिगर्स में बताता हूं क्या होता है कि मान लीजिए आज आपने पांच हजार रुपये पर मंथ डिपॉजिट किया किसी स्कीम के अंदर अगले बीस साल के लिए और आपको रिटर्न मिला पंद्रह परसेंट का, तो जो बाद में एक्युमुलेट होकर आपको पैसा मिलेगा वो बनता है अप्रोक्सीमेटली सिक्सटी सिक्स लाख रुपीज। और वहीं इसमें अगर Regular स्कीम में दो परसेंट का कंपनी ने काट लिया और तेरह परसेंट रिटर्न मिली तो ये बनेगा फिफ्टी टू लाख रुपीज। <clears throat> कहाँ सिक्सटी सिक्स लाख रुपीज और कहाँ फिफ्टी टू लाख रुपीज, चौदह लाख रुपए कट गए हमारे। किसमें कट गए? सिर्फ उस छोटे से दो परसेंट Expense Ratio में। ये मैं आपको ऐसे नहीं कर रहा, आप चाहें तो खुद कैलकुलेट करके दे सकते हैं। बहुत सारे कैलकुलेटर अवेलेबल हैं जो हमें mutual fund की रिटर्न कैलकुलेट करके बताते हैं कि इतना परसेंट है, इतना अमाउंट डिपॉजिट करेंगे इतने साल के लिए तो इतना बनेगा। आप उसमें डाल के देखिए, आपको पता लगेगा चौदह लाख रुपए कट गए सिर्फ उस दो परसेंट Expense Ratio के नाम के, जिसको कि हम पूरी तरह से बचा सकते हैं और अपने फ्यूचर के लिए जोड़ सकते हैं। तो दोस्तों अब बात आती है कि इसको हमने करना कैसे है। आप जानते हैं आजकल जितनी mutual fund कंपनीज हैं सबके ऑनलाइन पोर्टल्स हैं या उनके ऑफिस भी हैं, तो आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको अपने Regular फंड को कन्वर्ट कराना है Direct स्कीम के अंदर <clears throat> और आपको डेढ़ से दो परसेंट का उसी में हाइक मिल जाएगा। अब इसमें प्रॉब्लम क्या आती है, कुछ लोगों को लगता है कि यार Expense Ratio हाई है तो कोई बात नहीं, ये तो इसलिए हाई है क्योंकि हमारी जो कंपनी के फंड मैनेजर हैं वो ज़्यादा एक्सपर्ट हैं, ज़्यादा प्रोफेशनल हैं, इसलिए उनके चार्जेस ज़्यादा हैं। तो सर ऐसा बिल्कुल नहीं है, अगर हम Regular से Direct में जाएंगे तब भी फंड मैनेजर वही रहेंगे, उतनी ही अपनी एक्सपर्टीज लगाएंगे, उतनी ही मेहनत करेंगे आपके लिए, लेकिन जो फर्क पड़ता है वो कमीशन का पड़ जाता है। कुछ लोगों को तो ये होता है कि ठीक है उन्होंने किसी एजेंट के थ्रू करा, उससे एडवाइस ली तो उनको कमीशन जाना चाहिए, वो ठीक है, मैं उसके लिए नहीं कह रहा। बट कुछ लोग क्या है कि खुद ही इन्वेस्ट करते हैं, कंपनीज के पोर्टल के थ्रू जाके इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन वो Regular स्कीम में कर देते हैं। मेनली ये उनके लिए है कि आपको Regular में नहीं करना, आपको Direct में करना है। आप दोनों स्कीम को कंपेयर करके देखिए, उसमें कितना Expense Ratio है, इसमें कितना Expense Ratio है, आपको खुद चीजें समझ में आएंगी। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको कंसीडर करिए। अगर आप नया investment करने जा रहे हैं तब भी कंसीडर कीजिए, आप Direct में इन्वेस्ट कीजिए। आपका पुराना चल रहा है तो आप उसको कन्वर्ट करा लीजिए और आप देखेंगे कि डेढ़ से दो परसेंट रिटर्न आपकी अगले दिन से ही बढ़नी शुरू हो जाएगी। थोड़े दिनों बाद आपको उसका इफेक्ट दिखना शुरू हो जाएगा। तो ये आपको मेरे आज बताना चाहता था, सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दी है। उम्मीद करता हूं आपको मेरी video पसंद आई होगी। तो इस video को आप लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको आगे और इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। आपने मुझे इतना समय दिया, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।